आप सभी Maulana Abul Kalam Azad university of technology के हर एक व्यूअर्स को फिर से और एक बार स्वागत है how can I help you YouTube channel पे। तो मैं कृष्णा घोष और आज की इस वीडियो में makaut के हर एक फाइनल ईयर स्टूडेंट के लिए एक न्यू नोटिस का अपडेट लेके आया हूँ। देखिए, ये जो नोटिस है बहुत पहले ही पब्लिश हुआ था, नाइन्थ ऑफ जून दो हज़ार इक्कीस को ये पब्लिश हुआ था। तो मैंने ऑलरेडी मेरा Telegram Channel पे इसको शेयर किया था और बहुत सारे व्यूअर्स जो है अभी तक ये जो इन्फॉर्मेशन है उनको पता नहीं है। तो आज मैं इस वीडियो के द्वारा आप सभी के पास ये इन्फॉर्मेशन शेयर करना चाहता हूँ कि अगर आप एक फाइनल ईयर के स्टूडेंट हैं तो देखिए ये नोटिस आपके लिए एप्लीकेबल है। चाहे आप इंजीनियरिंग कर रहे हैं, आप नॉन ई आई सी टी कोर्सेज कर रहे हैं, आप मैनेजमेंट का डिग्री का पढ़ाई कर रहे हैं, makaut एफिलेटेड कोई भी कॉलेज में। स्पेशली देखिए इस नोटिस में ये इंफॉर्मेशन शेयर किया गया है कि makaut के अंदर जितने भी सारे कॉलेजेस रन करता है उन सभी कॉलेजेस का जो फाइनल ईयर के स्टूडेंट है, आप लोगों का जो एकेडमिक सेशन दो हज़ार बीस इक्कीस का जो आपका जो असेसमेंट होता है, ये असेसमेंट आपका जुलाई के महीने में कंप्लीट होगा, ठीक है। तो यहाँ पे सेशन देखिए, assessment final year final year student का month of July month of July पे वुड बी हेल्ड आपका एग्ज़ाम होगा, मतलब असेसमेंट होगा आपका जुलाई के एंड तक ये कंप्लीट होगा, ठीक है। तो इसके दौरान आप जो भी कॉलेज में पढ़ाई कर रहे हैं, मोड ऑफ असेसमेंट ये आपका, ये देखिए यहाँ पे जो चीज़ बताया गया है कि आप लोगों का असेसमेंट कौन सा प्रोसेस को फॉलो करते हुए होगा। That's mean ये ऑनलाइन पे कंडक्ट करवाया जाएगा या फिर ऑफलाइन पे होगा, इसके बारे में अभी भी कुछ क्लियर नहीं बताया गया है। यहाँ पे बताया गया है आपका जो कॉलेज है ये कॉलेज इसके दौरान जो नेसेसरी एक्शन है इसे उठाए और दोनों प्रोसेस को रेडी करने के लिए इंटरनली कॉलेज को एडवाइस दिया गया है। मतलब आप लोगों का जो ये असेसमेंट का पूरा प्रोसेस है ये ऑनलाइन पे भी हो सकता है और ऑफलाइन पे भी हो सकता है। मगर मेरे पास जितना इन्फॉर्मेशन आ रहा है मैं इंटरनल न्यूज़ आप लोगों तक पहुँचा रहा हूँ कि देखिए ऑनलाइन पे होने का चांसेस एट्टी परसेंट आप लोग पकड़ के रखिए कि ये भी जो असेसमेंट होगा ये टोटली ऑनलाइन बेस पे होगा। क्योंकि आज देखिए मैं रात को वीडियो बना रहा हूँ, आज फोर्टीन्थ ऑफ जून दो हज़ार इक्कीस है। तो आज भी जो लॉकडाउन के बारे में जो न्यूज़ अभी अपडेट हुआ है कि स्कूल कॉलेज को खोलने के लिए कोई भी आ, मतलब कंफर्मेशन अभी तक नहीं दिया गया है। तो इसका मतलब एक चीज़ क्लियर हो रहा है कि ये जो आप लोग का असेसमेंट होगा ये प्रीवियस एकेडमिक ईयर में जैसे हुआ था या फिर प्रीवियस साल बता सकते या कुछ दिन पहले तक जैसे हुआ था कि ऑनलाइन मोड पे ही सब कुछ हो रहा है, उसी प्रोसेस को फॉलो करते हुए होगा। और भी बेहतर जानकारी आप लोग अगर पाना भी चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके मेरे साथ जुड़े रहिए और आप लोग मेरा Telegram Channel पे जुड़ सकते हैं हर एक इन्फॉर्मेशन का सबसे पहले अपडेट पाने के लिए। और इस ये जो वीडियो या फिर इस नोटिस के बारे में और भी कुछ सवाल अगर आप लोग के मन में है तो प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा। और दो दिन से मैं थोड़ा वीडियो अपलोड नहीं कर पा रहा हूँ क्योंकि मेरा फैमिली में थोड़ा थोड़ा हेल्थ इशू है, तो इसके दौरान तो जो भी आप लोग टच पे रहिए, जो भी अपडेट आएगा आप लोगों के पास ज़रूर पहुंचाएंगे। Thank you.